नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका POSTOFfice coaching में। और आज हम मैथ की क्लास ले रहे हैं। आपको आज के दिन दो क्लासेस मिलेंगी, एक मैथ की और जीके की, ठीक है। दस तारीख को मिलेगी, ताकि हम शेड्यूल के हिसाब से बाकी की जो वीडियोस हैं उसको भी कंप्लीट कर सकें, ठीक है। अगर कभी भी शेड्यूल से इधर उधर वीडियो हो जाती है तो घबराने की बात नहीं है, शेड्यूल बना ही इसलिए है ताकि हम चेक कर पाएँ कि कहाँ पर आगे पीछे हैं और फिर उस वीडियो को कवर कर सकें संडे वाले दिन या आगे पीछे कभी भी हमारा टाइम लगे, ठीक है। तो पाँच करोड़ के लिए पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। पहला सवाल है कि पाँच के पहले पाँच मल्टीपल का एवरेज क्या होगा? पाँच के प्रथम पाँच गुणजों का औसत क्या होगा? ठीक है, चलिए इसको निकालते हैं, निकालेंगे अलग स्क्रीन पर। तो पाँच के पहले पाँच मल्टीपल कौन से होते हैं? वो होते हैं पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस। ये पाँच के पहले पाँच मल्टीपल होते हैं। अगर इनका एवरेज निकालना है, औसत निकालना है, तो हमें सभी को जोड़ना होगा और जोड़कर डिवाइड करना होगा किस से, जितने ऊपर नंबर है, जैसे एक, दो, तीन, चार, पाँच नंबर है तो पाँच से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। अब इनको जोड़ेंगे पाँच, दस, पंद्रह, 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 तीस, तीस, बीस, पचास, पचास, पच्चीस, पचहत्तर, पचहत्तर को डिवाइड करेंगे पाँच से तो आंसर आ जाएगा पंद्रह, ठीक है। तो औसत कितना आ गया, पंद्रह। इसको एक और मेथड से, अल्टरनेट मेथड से हम निकाल सकते हैं। वो अल्टरनेट मेथड कौन सा है, देखिए अगर आप इस सीरीज को समझें, पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस। अभी देखिए इसके बीच भी पाँच का डिफरेंस है, इसके बीच भी पाँच का डिफरेंस है, इसके बीच भी पाँच का डिफरेंस है, इसके बीच भी पाँच का डिफरेंस है। तो अगर कोई ऐसी कंटिन्यूस सीरीज आपको मिलती है तो उसको सोल्यूशन निकालने का एक और तरीका होता है। उसका आप पहला और आखिरी नंबर उठाओ, दोनों को जोड़ दो और दो से डिवाइड कर दो, ठीक है। पाँच और पच्चीस तीस, तीस को दो से डिवाइड करेंगे तो भी आंसर उतना ही आएगा जितना इस मेथड से आएगा, जो कि यहाँ पर है पंद्रह, ठीक है। और देखिए ओके, तो इसका आंसर आ गया पंद्रह। अभी हम देखते हैं नेक्स्ट सवाल को, जो रहा आपकी स्क्रीन पर।
तो नेक्स्ट सवाल है कि कोई निश्चित राशि, कोई भी रकम आठ सालों में दोगुनी हो जाती है अगर उसको सिंपल इंटरेस्ट पे साधारण ब्याज पर दिया जाए, कोई भी निश्चित राशि, तो वही राशि चार गुना कितने समय में होगी? ठीक है, यह क्वेश्चन है। चलिए इसको समझते हैं। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले हमको एक सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला पता होना चाहिए। ठीक है, वो फॉर्मूला क्या है? वो है simple interest is equal to P into R into T divided by hundred. इस फॉर्मूले के बारे में हमें पता होना चाहिए। ठीक है, यहाँ पर क्या लिखा है कि अ सर्टन सम, कोई निश्चित राशि, हमें वो राशि दी नहीं है, वैसे बताया है, हम मान लेते हैं वो सर्टन सम पी है सौ। ठीक है, वो सौ रुपये राशि है। आठ साल में, मतलब कि समा दिया हुआ है आठ साल, डबल हो जाती है। डबल का क्या माने कि सौ रुपये दो सौ बन जाते हैं। इसका क्या मतलब है कि सौ तो प्रिंसिपल ही था, सौ रुपये उस पर ब्याज लग गया होगा तभी वो दो सौ बने हैं। इसका मतलब जो उस पर सिंपल इंटरेस्ट लगा वो कितना लगा? वो लगा सौ रुपये। ठीक है, जो निश्चित राशि थी वो भी कितनी थी? सौ रुपये। जो समा था वो था आठ साल। ठीक है, हमें क्या नहीं पता है? हमें नहीं पता है ब्याज की दर, वो हमें ढूंढनी है। कैसे ढूंढनी है? इसी फॉर्मूले की हेल्प से। ठीक है, फॉर्मूला क्या था? Simple interest is equal to P into R into T divided by hundred. अभी P की वैल्यू क्या है? सौ, आर हमें पता नहीं है, T की वैल्यू है आठ, नीचे सौ, और सिंपल इंटरेस्ट का वैल्यू क्या है? सौ। अभी ऊपर वाला सौ नीचे वाले सौ से कट जाएगा। आर निकालने के लिए सौ से आठ को डिवाइड करेंगे, आर आएगा साढ़े बारह परसेंट। कितना आ गया? साढ़े बारह परसेंट। ठीक है, अभी दूसरी लाइन में क्या बोला है कि वही राशि, द सेम सम, मतलब कि वही राशि पहले कितनी थी? सौ रुपये, अभी भी वही राशि सौ रुपये, चार गुना कितने समय में होगी?
ठीक है, चार गुना कितने समय में होगी। ब्याज हमने निकाल लिया है कि ब्याज उस पर कितना लग रहा था, साढ़े बारह परसेंट। हमें निकालना क्या है, समय अवधि निकालनी है कि कितने समय में वो चार गुना होगी। चार गुना का क्या मतलब है कि सौ रुपये प्रिंसिपल होगा, उसके ऊपर तीन सौ रुपये का ब्याज लगा होगा तो वो बन जाएगा चार सौ। ठीक है, सौ का चार गुना है चार सौ। ठीक है, इसका मतलब जो ब्याज है वो तीन सौ रुपये लगा होगा उस पर। ठीक है, तो सिंपल इंटरेस्ट कितना लगा है, तीन सौ रुपये। ठीक है, हमें क्या निकालना है, समय कितने समय में होगी। फिर से वही फॉर्मूले को हम देखेंगे, simple interest is equal to P into R into T divided by hundred. ठीक है, प्रिंसिपल कितना है सौ रुपये, रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है साढ़े बारह प्रतिशत, समय अवधि हमें निकालनी है, डिवाइडेड बाय सौ, और सिंपल इंटरेस्ट कितना है तीन सौ रुपये। ठीक है, सौ सौ से कट जाएगा। टी निकालने के लिए तीन सौ को साढ़े बारह से डिवाइड करेंगे, जो कि आएगा चौबीस साल। ठीक है, तो इसका आंसर है चौबीस। ओके, जो नेक्स्ट सवाल है उसको देखते हैं कि दो व्यक्ति हैं, एक का नाम ए है, एक का नाम बी है, दोनों किसी काम को पंद्रह दिन में करते हैं और जो बी अकेला है उसी काम को बीस दिन में करता है, तो ए अकेला उस काम को कितने दिनों में करेगा। ठीक है, बाकी मैं आपको सवाल में समझाता हूं कि वो क्या पूछना चाहता है। ठीक है, वो हमें बता रहा है कि अगर ए और बी दो व्यक्ति मिलकर काम करे तो उसको 20 दिन में ख़त्म कर देते हैं। इसको इस फॉर्मेट में ही लिखना है अगर सवाल को निकालना है तो। ठीक है, अगर बी अकेला काम करता है, अरे 20 नहीं 15 दिन में ख़त्म करते हैं। ठीक है, अगर बी अकेला काम करता है तो उसी काम को 20 दिन में ख़त्म करता है, तो ए उस काम को कितने समय में ख़त्म करेगा, यह सवाल है। अभी देखिए, एक बटा बी इसको इतना भी लिख सकते हैं हम। ठीक है, तो यहाँ पर इसकी जगह हम एक बटा बीस लिखेंगे। ठीक है, तो क्या आ जाएगा, एक बटा ए प्लस एक बटा बीस इज इक्वल टू एक बटा पंद्रह। एक बटा ए यहाँ से निकल जाएगा, एक बटा पंद्रह माइनस एक बटा बीस।
पंद्रह और बीस का एलसीएम होता है साठ, ऊपर आएगा चार माइनस तीन इज इक्वल टू एक बटा साठ, ठीक है। तो एक बटा ए का आंसर आ गया एक बटा साठ, मतलब कि जो ए है साठ दिन में उस काम को करेगा, ठीक है। एक तो मेथड है ये वाला, इसको निकालने वाला, मैं आपको सभी मेथड दिखा दूंगा, ठीक है। एक अल्टरनेटिव मेथड भी है, वो ये वाला है, उसको बोलते हैं एफिशिएंसी वाला मेथड, ठीक है, जिसमें ए प्लस बी उस काम को पंद्रह दिन में करते हैं, बी अकेला उस काम को बीस दिन में करता है। तो जो टोटल वर्क होगा वो क्या होगा, दोनों का एलसीएम, ठीक है। जो टोटल वर्क है दोनों का एलसीएम जो होगा साठ, दोनों का एलसीएम साठ आ गया। अगर हम एफिशिएंसी निकालें तो ए प्लस बी की एफिशिएंसी आएगी टोटल वर्क को जब हम पंद्रह से डिवाइड करेंगे जो आगे चार, और बी की एफिशिएंसी आएगी इसी तरह से तीन, जब बीस को साठ से डिवाइड करेंगे तीन। अभी ए प्लस बी की एफिशिएंसी आ गई चार, बी की एफिशिएंसी आ गई तीन, तो ए की एफिशिएंसी कितनी रहेगी एक, ठीक है, तभी एक और तीन मिलकर चार होगा, है ना। अभी ए की एफिशिएंसी कितनी आ गई एक, टोटल वर्क था साठ, साठ से एक को डिवाइड करेंगे तो भी आ जाएगा साठ दिन, ठीक है। आप किसी भी मेथड से इस सवाल को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। दोनों ही केस में आंसर आपका सेम आएगा, जो आपको इजी लगे उसको आप फॉलो कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि एक रेलगड्डी, रेलगाड़ी, एक ट्रेन जिसकी जो लेंथ है वो है 150 मीटर, वो किसी बिजली के खंभे को पार कर रही है, ठीक है, इलेक्ट्रिक पोल को क्रॉस कर रही है, और उस उसकी स्पीड है, उसकी गति कितनी है, उसकी गति है 180 किलोमीटर प्रति घंटा। सवाल यह है कि वह रेलगाड़ी कितने समय में उस बिजली के खंभे को पार कर लेगी, ठीक है, ये वाला सवाल है। चलिए इसको भी देखते हैं। अभी अगर आप सवाल को गौर से देखें तो जो ट्रेन की लेंथ है उसको मीटर में हमें दिया गया है, जबकि जो स्पीड है उसको किलोमीटर प्रति घंटों में दिया गया है। कोई भी सवाल आप कभी भी निकालना चाहो, सबसे पहले उसकी जो यूनिट है, जैसे मीटर, किलोमीटर, घंटे, सेकंड, यह सेम होने चाहिए, ठीक है। अगर सेम नहीं होंगे तो निकलेगा नहीं, गलत हो जाएगा। तो पहले तो 180 किलोमीटर प्रति घंटे को हम मीटर की फॉर्म में लेकर आते हैं, मीटर प्रति सेकंड के फॉर्म में। कैसे लेकर आएंगे? 180, एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं? हजार, है ना। और एक घंटों में कितने सेकंड होते हैं? छत्तीस सौ।
ठीक है, तो एक ज़ीरो मैंने इधर काट दी, ये दो से इधर काट दिया, ये दो से इधर काट दिया, तो स्पीड आ गई 50 मीटर प्रति सेकंड। ठीक है, अभी ट्रेन की स्पीड कितनी है? 50 मीटर प्रति सेकंड, और लंबाई कितनी है, डिस्टेंस कितनी है, चाहे इसको लेंथ मान लो डिस्टेंस मान लो, ये सेम ही मतलब होता है, वो है 150 मीटर। ठीक है, एक फॉर्मूला होता है स्पीड का, स्पीड का फॉर्मूला होता है लेंथ अपॉन टाइम। ठीक है, जहाँ इसको बोलते हैं गति का फॉर्मूला होता है दूरी अपॉन समय। ठीक है, हिंदी थोड़ी कमज़ोर है, गलत हो सकता है लिखने में। तो इसमें वैल्यूज पुट करेंगे। स्पीड कितनी है? स्पीड है 50 की, तो 50। लेंथ कितनी है? लेंथ है डेढ़ सौ, डेढ़ सौ। टाइम हमें पता करना है, उसकी जगह सिर्फ टी लिख देते हैं। टी इज इक्वल टू डेढ़ सौ बटा पचास, तो आंसर आएगा तीन सेकंड। ठीक है, तीन सेकंड में जो रेलगाड़ी है उस बिजली के खंभे को क्रॉस कर लेगी। ठीक है, नेक्स्ट है ये, वहां पर ही सवाल देखते हैं चॉकलेट वाले को कि 20 चॉकलेट की कीमत है 320 रुपए। 20 चॉकलेट की कीमत है 320 रुपए। अगर 20 चॉकलेट की कीमत है 320 रुपए तो एक चॉकलेट की कीमत कितनी होगी? 320 को हम 20 से डिवाइड कर देंगे, 0 से 0 कट जाएगा, 2 को 32 से काटेंगे तो आ जाएगा 16। एक चॉकलेट की कीमत है 16 रुपए और हमें इस तरह की 35 चॉकलेटों का मूल्य निकालना है। अगर एक चॉकलेट का मूल्य 16 रुपए है तो 35 चॉकलेट का मूल्य होगा 16 गुना 35, जो कि आएगा सोलह बत्ती अड़तालीस और आठ, पाँच सौ साठ रुपए। ठीक है, तो इसका आंसर क्या आएगा? पाँच सौ साठ रुपए। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। पहले मैं आपको थोड़ा सा और एक चीज़ बता देता हूँ। जो हमारा सबसे पहला सवाल था वो था एवरेज से। ठीक है, अगर हम सिलेबस देखें तो हमारी कोशिश है कि आपको सभी टॉपिक्स में से सवाल दें। तो हमने एक कवर किया एवरेज से, ये वाले से। दूसरा जो हमारा सवाल था वो था सिंपल इंटरेस्ट से, ठीक है। सिंपल इंटरेस्ट में आपको इस तरह के सवाल रहेंगे। तीसरा जो हमारा सवाल था वो था टाइम एंड वर्क से रिलेटेड, ठीक है, टाइम एंड वर्क से रिलेटेड। जो चौथा हमारा सवाल था वो था टाइम एंड डिस्टेंस से रिलेटेड, जो ट्रेन वाला था, ठीक है। जो पांचवा सवाल हमने अभी किया है चॉकलेट वाला, वो है यूनिटरी मेथड वाला, ठीक है। वो किसमें से है? यूनिटरी मेथड, ठीक है। जो हम नेक्स्ट दो सवाल करेंगे वो हम करेंगे बॉडमास से रिलेटेड, ठीक है, बॉडमास से रिलेटेड। तो छठा सवाल ये है बॉडमास से। बॉडमास जिसके बी का मतलब होता है ब्रैकेट, ओ का मतलब होता है ऑर्डर, डी का मतलब होता है डिवीजन, एम का मतलब होता है मल्टीप्लिकेशन, ए का मतलब होता है एडिशन, एस का मतलब होता है सब्ट्रैक्शन। मतलब कि सबसे पहले हमको ब्रैकेट सॉल्व करनी है, फिर हमको ऑर्डर सॉल्व करना है, फिर डिवीजन, फिर मल्टीप्लिकेशन, फिर एडिशन, लास्ट में सब्ट्रैक्शन। साधारण भाषा में सबसे पहले हमें अंदर वाली ब्रैकेट जो है उसको सॉल्व करना है। अंदर वाली ब्रैकेट कौन सी है? ये वाली है, ठीक है। 25 और 30 जुड़ेंगे तो कितने बनेंगे? माइनस के 55, ठीक है। 19 से 55 निकालेंगे तो आएगा माइनस के 36। तो अंदर की ब्रैकेट का आंसर कितना आ गया? माइनस के 36। दूसरी लाइन में लिखते हैं 22 माइनस के 23 माइनस के 24 माइनस अंदर कितने हैं? माइनस के 36। जब इस 36 को बाहर लेकर आएंगे ये बन जाएगा प्लस का। अभी हमें इसको सॉल्व करना है अंदर वाले को, ठीक है। तो कितना बन जाएगा? 22 माइनस 23 माइनस 24 प्लस 36, ठीक है। अभी 24 और 36 कितने होते हैं? 60। 22 माइनस 23 माइनस 60, ठीक है। इसको आगे सॉल्व करते हैं, बाईस माइनस तेईस माइनस साठ। अभी तेईस से साठ निकालेंगे तो आंसर आएगा सैंतीस, बाईस माइनस माइनस के सैंतीस, ठीक है। और जब बाहर माइनस का साइन हो तो प्लस का हो जाता है अंदर वाला, बाईस प्लस सैंतीस, तो आंसर हमारा आया उनसठ, ठीक है। कितना आया? उनसठ।
तो देखिए आंसर है उनसठ। ठीक है, जो हमारा नेक्स्ट सवाल है वो भी बॉडमास से है, क्वेश्चन नंबर सेवन, इसको भी सॉल्व करते हैं। इसमें भी सबसे पहले जो बिल्कुल अंदर वाली ब्रैकेट है उसको सॉल्व करेंगे इसको। ठीक है, छः और छः कितने होते हैं? बारह। बारह में से आठ निकालेंगे कितने बचेगा? चार। ठीक है, इसका आंसर आ गया चार। अभी लिखना शुरू करते हैं, तिरसठ डिवाइडेड बाय एक बटा तीन, पंद्रह प्लस चार, अंदर कितना आया था? माइनस का निशान डालकर चार। ठीक है, इस चार से इस चार कट गया क्योंकि ये प्लस का है ये माइनस का है। ठीक है, तो तिरसठ एक बटा तीन इंटू पंद्रह, पाँच तीन पंद्रह, जहाँ पर पाँच आ जाएगा, तो तिरसठ डिवाइडेड बाय पाँच, बारह पंजी साठ, बारह पॉइंट छः इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, ट्वेल्व पॉइंट सिक्स जो है इसका आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, तो जी बॉडमास के हमने दो सवाल किए। जो नेक्स्ट सवाल है वो है परसेंटेज का। ठीक है, तो इसमें लिखा है कि डेढ़ सौ के दो गुने का चालीस प्रतिशत क्या होगा? डेढ़ सौ के दो गुने का चालीस प्रतिशत क्या होगा? ठीक है, इसको देखते हैं। तो पहले तो डेढ़ सौ का दो गुना कितना होता है? तो डेढ़ सौ को दो से गुना कर दो तो आंसर होता है तीन सौ। ठीक है, इतना तो हो गया। तो हमें क्या निकालना है? चालीस प्रतिशत ऑफ तीन सौ। तो आपको एक सिंपल फंडा बताता हूं। मैथमेटिक्स इक्वेशन में जब कहीं, कहीं भी ऑफ लिखा हो तो समझ लेना उसका मतलब है मल्टीप्लिकेशन। ठीक है, उसका मतलब है गुना। ठीक है, समझ लेना आप। जब भी, जब कभी भी हमें प्रतिशत हटाना हो, जैसे चालीस प्रतिशत लिखा है तो उसको सौ से भाग कर देना है। ठीक है, तो प्रतिशत हटाना है तो चालीस बटा सौ लिख दिया। ऑफ की जगह क्या लिखेंगे? गुना का निशान, यहाँ पर गुना लिख दिया। फिर था तीन सौ, नीचे वाली दो जीरो तीन सौ वाली दो जीरो से कट गई, चालीस को तीन से गुना किया तो आंसर आ गया एक सौ बीस। ठीक है, तो हमारा आंसर कितना आया? एक सौ बीस। हाँ, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अभी जो नेक्स्ट सवाल है वो भी परसेंटेज से ही है, इसको भी सॉल्व करते हैं।
अभी देखिए, थोड़ा उसको कम्प्लेक्स बनाने के लिए इसको ऐसा लिखा है, लेकिन हम इसको तोड़ देंगे। पहले हम सिर्फ इतने सवाल को सॉल्व करेंगे, सिर्फ इतने को, कि 30% कितना होता है 300 का। मैंने आपको जैसे बताया कि अगर प्रतिशत हटाना है तो उसको 100 से भाग कर देना है, और ऑफ जब कहीं लिखा हो तो उसकी जगह गुना का निशान लिख देना है। 300 का 300 लिख दो, दो जीरो ऊपर वाली दो जीरो नीचे से कट गई, 30 को 3 से गुना करोगे आंसर आ जाएगा 90। तो इस पूरी ब्रैकेट का सोल्यूशन कितना आया, 90। अभी हमें 90 का 20% निकालना है, तो क्या निकालना है, 20% ऑफ 90। अभी फिर से वही है, प्रतिशत हटाना है तो 20/100 लिख दो, ऑफ का मल्टीप्लिकेशन लिख दो, फिर 90 लिख दो, ये जीरो जहाँ कट गई, ये जीरो जहाँ कट गई, 2 को 9 से गुना करोगे 18। ठीक है, तो हमारा आंसर क्या आया है, 18। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 10 कि अगर किसी भी उदाहरण के लिए मान लीजिए बर्फी का डिब्बा है, बर्फी को क्या बोलते हैं हिंदी में मुझे याद नहीं, कुछ तो बोलते हैं, चलो बर्फी छोड़ो, रसगुल्ले का डब्बा मान लेते हैं। जो रसगुल्ले का डिब्बा है उसकी कीमत है 20 रुपए। कितनी कीमत है, 20 रुपए। उस पर अंकित मूल्य कितना है, 20 रुपए। ठीक है, दुकानदार ने 15% का डिस्काउंट दे दिया, 15% की छूट दे दी। ठीक है, तो वो हमें कितने रुपए का पड़ेगा ये हमसे पूछा गया है। ठीक है, चलिए इसको भी सॉल्व करते हैं। ये रहा लास्ट क्वेश्चन पूरे 10 करोड़ के लिए। ठीक है, ओके, तो मार्केट प्राइस कितना है, वो है 20 रुपए, और डिस्काउंट कितना है, डिस्काउंट है 15%। ठीक है, 15% किसका 15% है, 15% ऑफ 20 रुपए, इतना डिस्काउंट मिला है। इसको कैसे सॉल्व करना है हमने पिछले सवालों में देखा है। प्रतिशत हटाना है तो 100 से भाग करो, ऑफ है तो गुणा लगाओ, 20 का 20 लिखो, बी को पाँच से गुना करें सौ, पंद्रह को पाँच से डिवाइड करो तीन। तो जो पंद्रह प्रतिशत है बीस का वो कितने हैं? वो है तीन रुपए। तो जो पंद्रह प्रतिशत है वो कितने रुपए हैं? वो है तीन रुपए। बीस रुपए का डिब्बा था, तीन रुपए की छूट है, तो हमें कितने रुपए का पड़ेगा? सत्रह रुपए का। ठीक है, तो हमारा जहां पर क्या आएगा आंसर? सत्रह रुपए। ठीक है जी, तो इसी के साथ मैथ की वीडियो बड़ी ही मुश्किल से ख़त्म हुई है, क्योंकि मेरा पीसी हो गया था रीसेट। अभी नई क्लास इसमें हैंग हो रही थी बहुत ट्राई करने के बाद। मुझे लगता है जी मैंने पांचवी बार आपके लिए रिकॉर्ड की है। रात के साढ़े बारह बज रहे हैं आज जब मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। चलिए कोई बात नहीं, आई होप आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी। ठीक है, अगर आपको सभी हमारा जो, जो प्रैक्टिस बैच है उसकी आपको जो पीडीएफ चाहिए, जैसे वीडियो तो आपको फ्री में मिल रहा है, तो 2025 में GDS to MTS और Postman एग्जाम की जितनी भी प्रैक्टिस क्लास होंगी सभी के पीडीएफ पाने के लिए आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन करने के लिए एप्लीकेशन है, ऐप है हमारा एंड्रॉयड और आईफोन के लिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। लेकिन अगर आप शुरू से तैयारी करना चाहते हैं तो प्रैक्टिस बैच को अभी मत ज्वाइन कीजिएगा। आप हमारे जो फुल फ्लेज बैच है MTS के लिए और Postman के लिए, इसको ज्वाइन करना है फिर आपने, क्योंकि इसमें आपकी प्रैक्टिस भी साथ में हो जाएगी, थ्योरी भी आपको साथ में मिल जाएगी, mock tests भी आपको मिल जाएंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी मिल जाएंगे, मिसलिनियस लेक्चर भी मिल जाएंगे, सपोर्ट भी मिल जाएगी, सब कुछ ही मिल जाएगा। इसकी छः डेमो क्लासेस आपको ऐप पर अवेलेबल है, डेमो क्लासेस को देखकर आप डिसीजन ले सकते हैं। ठीक है, बाकी ये नंबर है हमारा six two eight three eight three double nine two six, इस पर व्हाट्सएप कीजिए किसी भी जानकारी के लिए। ठीक है, अभी मैं आपसे विदा चाहता हूँ। अभी के लिए जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।